हेलो फ्रेंड्स, Ratlami zayka में आपका वेलकम है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए new year special chocolate cake की रेसिपी लेकर आई हूँ। आप इसे झटपट घर में आसान तरीके से बना सकते हैं और वो भी बिना आइसिंग के। ग्राइंडिंग जार में सबसे पहले हम एक चौथाई कप वेजिटेबल ऑयल डालेंगे, आधा कप दूध, ये मैंने नॉर्मल टेम्परेचर का लिया है, आधा कप शक्कर और एक चम्मच इसमें विनेगर डालेंगे। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और इसे हम शक्कर मेल्ट होने तक ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए, इसमें शक्कर अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। शक्कर के दाने इसमें बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और आप देख सकते हैं ये कितना क्रीमी बना है। तो इसका टेक्सचर इसी तरह से होना चाहिए, एकदम क्रीमी। केक के बेस के लिए एक कप मैदा लेंगे, एक चौथाई कप कोको पाउडर, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा। इन सभी को अच्छी तरह से छान लेंगे। एक बार इसे चम्मच से अच्छी तरह से और मिक्स कर लेंगे। आप इसे दोबारा भी छान सकते हैं। जिसमें हमें केक बेक करना है उसमें इस तरह से बटर पेपर लगा देंगे अच्छी तरह से। इसमें हल्का सा तेल को ग्रीस कर देंगे ताकि जो केक है वो आसानी से निकल जाए। केक मैं कढ़ाई में बनाऊंगी तो इसमें मैं एक कटोरी रख देती हूँ और मीडियम फ्लेम पर हम इसे प्रीहीट करेंगे। तो मैं इसे एक थाली से ढक देती हूँ, जो इसकी भाप है वो बाहर नहीं निकले। तो 10 मिनट के लिए हम इसे प्रीहीट कर लेंगे। बाउल में जो हमने शक्कर और दूध का मिक्स तैयार किया था वो डाल देंगे। अब जो हमने इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स तैयार किया था वो थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ इसमें नहीं डालना है। और इसे इस तरह से कट देते हुए हम इसे मिक्स करेंगे। इस तरह से मिक्स करने पर केक में स्पंज अच्छा आता है। ये बाकी बचा हुआ भी मैंने इसमें डाल दिया है और इसी तरह हम इसे फोल्ड करते हुए मिक्स करेंगे। ये मैंने एक चौथाई कप दूध लिया है और इसे भी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। जितना हमें दूध लगेगा हम उतना ही डालेंगे। तो इस तरीके से ही हम इसे मिक्स करेंगे।
तो मैंने इसमें एक चौथाई कप दूध लिया था, वो सारा डाल दिया है। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होना चाहिए, रिबन कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और अब हम इसे तुरंत ही cake पॉट में डाल देंगे। आपको इसे बिल्कुल भी देर नहीं करना है, जैसे ही मिक्स हो आप इसे तुरंत ही cake पॉट में डाल दें। इसे इस तरह से टैप करेंगे ताकि ये एक जैसा हो जाए और तुरंत हम इसे बेक होने के लिए रख देंगे। तो इसे हम 30 मिनट में मीडियम फ्लेम पर बेक होने के लिए रख देंगे और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि बीच में आप इसे खोलकर बिल्कुल भी नहीं देखें। एक बार इसे चेक कर लेते हैं। तो 30 मिनट के पहले आपको बिल्कुल भी खोल के नहीं देखना है, उसके बाद आप चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए नाइफ़ बिल्कुल क्लीन निकला है, मतलब ये अच्छी तरह से कुक हो गया है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए cake अच्छी तरह से ठंडा हो गया है और ये जो बटर पेपर है इसे भी हम निकाल देंगे। इसे धीरे से पलटेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, टूट सकता है। और ये देखिए इसमें कितना बढ़िया स्पंज आया है, एकदम सॉफ्ट बना है ये। cake के लिए गनाश बनाएंगे तो ये मैंने आधा कप शक्कर ली है, आप इसकी जगह पीसी शक्कर लेंगे तो बहुत जल्दी आपका गनाश बनकर तैयार हो जाएगा। एक चौथाई कप दूध, एक चौथाई कप कोको पाउडर और एक चौथाई कप पिघला हुआ बटर डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए गनाश बनकर तैयार हो गया है। अब जो हमने गनाश बनाया था उससे cake को डेकोरेट कर देंगे। और आप देखिए cake में कितनी बढ़िया शाइनिंग आई है और गनाश से और अच्छा सुंदर दिखेगा cake. तो इस तरीके से हम इसे स्प्रेड कर देंगे। मेरे पास डार्क चॉकलेट थी तो मैंने उसे ग्रेटर से इस तरह से ग्रेटेड कर लिया था। ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैं डेकोरेट कर रही हूँ आप बिल्कुल वैसा ही करें, आपके पास जो अवेलेबल हो आप उससे डेकोरेट कर सकते हैं। जैसे डेयरी मिल्क है, जेम्स, अगर आपके पास ओरियो बिस्किट हैं तो आप उससे भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। ऊपर से गोल्डन कलर की बॉल से डाल देंगे तो इससे cake और ज़्यादा सुंदर दिखेगा। तो ये देखिए cake कितना बढ़िया बना है, कितना शाइन कर रहा है। तो आप इस तरीके से बिना आइसिंग के भी घर पे cake बना सकते हैं। ये देखिए मैं आपको इसे काट के भी दिखाती हूँ कि ये कितना बढ़िया और कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए।